नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं class ninth S S T सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर उनतालीस यानी कार्यपत्रक संख्या उनतालीस को। यह आपकी इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की वर्कशीट रहेगी। आज की हमारी वर्कशीट बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाली, जिसमें हम बात करेंगे मैप वर्क की। मैप वर्क सोशल साइंस का, एसएसटी का, सामाजिक विज्ञान का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अगर आपको अच्छा स्कोर करना है, अच्छा स्कोर मतलब पचानवे या सौ परसेंट स्कोर करना है, तो मैप वर्क आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, उसको आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होगा। लेकिन जनरली ज़्यादातर स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है कि हम मैप वर्क को इग्नोर कर देते हैं, यानी बाद में करेंगे। अब इससे क्या लॉस होते हैं? बहुत सारे लॉस होते हैं। पहला लॉस तो ये होता है कि हम जब मैप वर्क साथ साथ नहीं करते तो मन में ऐसा कुछ रहता है कि चैप्टर अधूरा रह गया, यानी हमारे माइंड में रहता है कि सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि उस चैप्टर का मैप वर्क तो हमने किया ही नहीं है। ओके, यानी हमारा कॉन्फिडेंस थोड़ा सा डाउन रहता है, लो फील करते हैं। दूसरा, जब हम मैप वर्क नहीं करते तो बहुत सारे कंसेप्ट है जो हम अच्छे से समझ नहीं पाते, इंटरेस्ट हमारा उतना डेवलप नहीं हो पाता। अगर मैप वर्क साथ साथ कर लिया होता तो मज़ा ज़्यादा आता। ओके, तीसरा जो लॉस होता है कि पचानवे परसेंट जो स्टूडेंट्स होते हैं जो मैप वर्क को इग्नोर कर देते हैं कि बाद में करेंगे, वो बाद में कर ही नहीं पाते, सीधा एग्जाम में जाते हैं, तुक्का लगाते हैं, रोंग करके आ जाते हैं। यानी वो मैप वर्क जो टोटल ईयर का पैंतीस से चालीस मिनट्स का था, वो हमने छोड़ दिया कि हम बाद में करेंगे। इसलिए एक चैप्टर के ऊपर आप थ्योरेटिकल पार्ट के ऊपर ट्वेंटी आवर्स लगाते हो, बीस घंटे लगाते हो, पता नहीं कितनी बार उस चैप्टर को रीड करते हो करते हो ना। और मैप वर्क आपका टोटल होता है थर्टी मिनट्स का, थर्टी फाइव या फोर्टी मिनट्स का, उसको हम इग्नोर करते हैं। तो मैप वर्क आप पहले कीजिए, मज़ा आएगा, इंटरेस्ट बनेगा, कॉन्फिडेंस लेकर के आएगा और स्कोर आप अच्छा कर पाओगे। अब हम बात कर लें टर्म वन की। टर्म वन में मैप वर्क और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। टर्म वन के आपका जो एग्जाम रहेगा सेम पैटर्न रहेगा जैसे कि टेंथ क्लास का पैटर्न है। तो यहाँ पे आपके थ्योरेटिकल जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे उसमें इंटरनल चॉइसेस रहेगी। जैसे चौबीस क्वेश्चन है सेक्शन ए में, तो आपको बीस क्वेश्चन करने, एक आध क्वेश्चन स्किप कर सकते हो, चलेगा, दौड़ेगा। लेकिन मैप वर्क में ऐसा कुछ नहीं है, आपको टू क्वेश्चंस मिलेंगे, दोनों ही करने हुए। एक क्वेश्चन रॉन्ग होता है तो वो two point five percent marks का है। दो क्वेश्चन अगर आपके रॉन्ग हो जाएंगे दोनों तो आपके फाइव परसेंट मार्क्स कम हो जाएंगे। नाइन्टी फाइव आ रहे हैं तो नाइन्टी परसेंट आ जाएंगे। तो इसलिए मैप वर्क को अच्छे से तैयार कीजिए। कैसे तैयार करोगे इसकी बात हम इस वीडियो के एंड में करेंगे। सबसे पहले हम वर्कशीट के ऊपर वापस लौट आते हैं। आज की वर्कशीट, इस वर्कशीट में कुछ इजी टास्क मिले। हालांकि आपको ये लग रहा होगा कि हिंदी मीडियम की वर्कशीट है वो इंग्लिश में कैसे, तो अभी हिंदी मीडियम की जो वर्कशीट मिली है उसमें थोड़ा सा क्लियर नहीं आ रहा था, विजिबिलिटीज में प्रॉब्लम थी, क्योंकि सॉल्व तो हमें अपनी ही वे से करना है, तो इसलिए डजेंट मैटर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हिंदी मीडियम की या इंग्लिश मीडियम की। तो हमें चार टास्क मिले। पहला टास्क है हमें कुछ इंपॉर्टेंट माउंटेन पीक है वो हमें लोकेट करनी है, अनाईमुडी, कंचनजंगा और के टू। दूसरा हमें कुछ प्लेटोज जो हैं वो हमें लोकेट करने, डेक्कन प्लेटो, छोटा नागपुर प्लेटो और मालवा के प्लेटो को।
थर्ड हमारा टास्क है माउंटेन रेंज है, जास्कर, अरावली और शिवालिक, इनको हमें लोकेट करना है। और कोस्टल प्लेन्स है हमारे कोंकण, मालाबार और कोरोमंडल। ओके, ये आपका ज्योग्राफी के सेकंड चैप्टर है उसका मैप वर्क है। हालांकि इसमें तीन या चार पॉइंट रह गए हैं, अगर वो तीन या चार पॉइंट अगर आ जाते तो आपका कंप्लीट चैप्टर ये रिवाइज हो जाता है, लेकिन मैंने उन सभी तीन चार पॉइंट को भी इंक्लूड कर लिया ताकि आप इसको रिवाइज कर पाओ। अब इस वर्कशीट को करना कैसे, आप मैप वर्क को ड्रॉ कर सकते हो तो उसके ऊपर आप कर लीजिए, अदरवाइज क्या करना है कि मैप वर्क आप मैप ले आइए और अपनी वर्कशीट की नोटबुक में पेस्ट कर लीजिए, वहाँ पे आपको करना है। और मैप वर्क हमेशा पेंसिल से होता है। क्लियर? तो चलिए सॉल्व करते हैं। मैंने अलग से एक मैप बना दिया ताकि आप अच्छे समझ पाओ। तो यहाँ देखिए ये है हमारा मैप। सबसे पहले हम माउंटेन पीक को यहाँ पे लोकेट करते हैं। तो यहाँ पे आपकी रहेगी के टू, ये आपका के टू रहेगा। ठीक, ये इंडिया का सबसे इंडिया की सबसे ऊंची माउंटेन पीक है, eight thousand six hundred eleven, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर इसकी टोटल हाइट है। तो भारत की सबसे ऊंची जो पर्वतीय चोटी है वो के टू है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं। यहाँ पे रहेगा कंचनजंगा। कंचनजंगा है वो सिक्किम में और नेपाल की बॉर्डर के पास है। तो यहाँ पे आप कंचनजंगा को लोकेट करोगे। माउंटेन पीक हमेशा इसी ट्रायंगल शेप में लोकेट की जाती है। क्लियर? उसके बाद तीसरी जो माउंटेन पीक दी गई वो हमें दी गई यहाँ पर अनाईमुडी। अनाईमुडी पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची माउंटेन पीक है, छब्बीस सौ पचानवे मीटर इसकी हाइट है। तो यहाँ पर रहेगी केरला में और पश्चिमी घाट के पास ही लोकेट करने, ये नहीं कि तमिलनाडु में आपको घुसा दो, तो ये आपकी अनाईमुडी हो जाएगी। तो ये होगी हमारी तीनों माउंटेन पीक। अब हम बात करेंगे प्लेटोज की, पठार की। तो यहाँ पे हमें दिए गए पठार। तो सबसे पहले मालवा का पठार जो विंध्याचल रेंज है, इसके इस साइड का ये जो पार्ट है ये मालवा पठार कहलाता है। ठीक, और ये जो पूर्वोत्तर भाग है हमारा जो दक्कन के पठार का यानी प्रायद्वीपीय पठार का, वो ये कहलाएगा आपका छोटा नागपुर पठार। ठीक, ये आपका छोटा नागपुर पठार हो जाएगा इतना, और ये आपका हो जाएगा मालवा का पठार। क्लियर? थोड़ा बहुत इधर से उधर हो तो चलेगा, दौड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद डेक्कन प्लेट्यू, ये जो हमारा यहाँ से लेकर के यहाँ तक है कंप्लीट, ये जो पार्ट है साउथ की तरफ, ये हमारा प्रायद्वीपीय पठार आ जाता है। इसमें से जो यहाँ से गुजरती है हमारी कौन सी नदी, नर्मदा नदी। नर्मदा नदी के दक्षिण का भाग है वो कहलाता है हमारा डेक्कन प्लेट्यू, दक्कन का पठार। तो ये हमारा हो गया दक्कन का पठार। क्लियर? नीचे वाला जो पार्ट है, तो ये हो गए हमारे पठार। अब हमें बात करनी है पर्वत श्रृंखलाओं की, जो दी गई माउंटेन रेंज जो दी गई, तो ये आपकी कराकोरम हो जाएगी। यहाँ पर ये कराकोरम है जो यहाँ से लेकर के यहाँ दी गई। ये आपकी जास्कर रेंज है, सेकंड वाली जो दी गई ये कौन सी है, ये आपकी जास्कर रेंज हो जाएगी। उसके बाद यानी कि जास्कर श्रृंखला, ये आपका शिवालिक हो गया। हिमालय की तीन श्रृंखला है ना, तो सबसे नीचे वाला जो हमारी दिल्ली की साइड में आ जाता है तो वो आपकी शिवालिक रेंज हो जाएगी। इसको लंबा करना है। ये आपका अरावली श्रृंखला होगी, कौन सी है, ये आपकी अरावली है, राजस्थान के लगभग सेंटर में, और ये आपकी डायरेक्शन रहनी चाहिए। ओके, इसके साथ साथ मैंने दो या तीन एक्स्ट्रा भी शो कर दिए जो आपके सिलेबस में है।
लेकिन इस वर्कशीट में नहीं है। वो आपकी विंध्याचल श्रृंखला यहाँ पे आ जाएगी, विंध्याचल ऊपर है और उसके नीचे सतपुड़ा है, इन दोनों के बीच में नर्मदा नदी चलती है, ठीक, बहती है। उसके बाद हमें पश्चिमी और पूर्वी घाट है वो भी लोकेट कर देते हैं। ये आपका पश्चिमी घाट आ जाएगा, ये ये वाला पश्चिमी घाट है, ये आपका पूर्वी घाट है। क्लियर। अब हमें दिखाना है तटीय मैदान को। तटीय मैदान ये यहाँ से लेकर के ऊपर से लेकर के जो गोवा तक का पार्ट है उसको बोलते हैं कोंकण तट। क्या बोलते हैं? कोंकण तट। नीचे वाला ये जो पार्ट है केरला वाला, ये मालाबार तट कहलाता है। क्या कहलाता है? मालाबार तट। ये दोनों ही आपके सिलेबस में है। ये हो गया आपका यहाँ तक का जो पार्ट है, लगभग जो मोड़ आता है, नीचे वाला पार्ट है वो कोरोमंडल तट कहलाता है। ऊपर वाला जो पार्ट है पूर्वी तटीय मैदान का वो कहलाता है उत्तरी सरकार, नॉर्दर्न सरकार। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। I hope सब कुछ आपको अच्छे समझ में आया होगा। हाँ, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी कि ये जो जितने भी आपके चैप्टर्स है, जितने भी चैप्टर्स का जो मैप वर्क है वो मैप वर्क हमने अलग से भी डिस्कस किया हुआ है, chapter wise, first chapter, second, third, fourth, fifth, six chapter जो आपके ज्योग्राफी के हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड चैप्टर जो हिस्ट्री के, जितना भी टोटल आपका मैप वर्क है पैंतीस से चालीस मिनट में आप इजीली कर सकते हो। क्या करना है आपको, प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में आपको क्लास नाइन टेंथ का मैप वर्क मिलेगा, वहाँ पर आपको ये सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे मज़ेदार तरीके से, अलग से। जैसे आपने यहाँ पे देखा कि कितने नीट एंड क्लीन तरीके से अलग से मैंने इनको लोकेट किया, तो इसी टाइप के बाकी मैप बने हुए ताकि आप अच्छे से हमेशा के लिए समझ पाओ। चालीस मिनट का टोटल है। फर्स्ट टर्म की बात करें तो बीस मिनट लगेंगे, बीस मिनट में आपके मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। I hope सब कुछ आपको अच्छे समझ में आया होगा। अगर आपकी वीडियो वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो वर्कशीट को लाइक करना है, शेयर करना है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.